Everyone, welcome to digital GK classes. तो ctet का फॉर्म भरते समय आपको एक दिक्कत आ रही होगी कि आपके फ़ोन में जो है, जो मोबाइल नंबर आप डाल रहे होंगे उसमें OTP नहीं आ रहा है। तो इसका क्या सोल्यूशन है, मैं आपको एक या दो तरीके बताऊंगी, आप वो अपने फ़ोन में ज़रूर ट्राई करना, पूरा वीडियो ज़रूर देखना और अगर ना समझ में आए तो एक से दो बार देख सकते हैं, दो मिनट की वीडियो है। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपकी जो भी प्रॉब्लम होती है उसका सोल्यूशन लेकर आती हूँ, तो एक लाइक तो बनता है, ठीक है। और अगर इसके बाद भी दिक्कत आए तो कमेंट करना, मैं आपको और अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगी। सबसे पहले कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, और वो क्या है, देखिए आप जो भी सिम अपने फ़ोन में जो है लगा रहे हो, मतलब आपके फ़ोन में होगा, तो आपको एक बार देखना है कि आपका रिचार्ज है या नहीं, क्योंकि अगर आपका आपके फ़ोन में इनकमिंग कॉल बंद होगी तो आपके फ़ोन में मैसेज आने की कोई सुविधा नहीं होती है, उस वजह से भी दिक्कत आती है, ठीक है। और अगर फिर भी ना हो तो आप एक बार जो है क्या करो, अपडेट कर लो। किसको, मैसेज को अपडेट करना, वो कैसे करना वो मैं आपको बताऊंगी। और दूसरा तरीका क्या है, तो देखिए ये आपको SIM and SIM cards and mobile number दिख रहा होगा ना, जस्ट आपको इसी पे क्लिक करना है। और जो भी आपके फ़ोन में, मान लीजिए आपके फ़ोन में एक सिम लगा है या दो सिम लगा है या फिर केवल एक ही लगा है, अगर केवल वन लगा है तो इसी पे क्लिक करके अपने फ़ोन का जो वोल्टी है ना, आपको इसको ऑन रखना है। और मान लीजिए आपके फ़ोन में दोनों सिम है, दो सिम है, तो मान लीजिए वन है टू है, अब इसमें से आप कौन सा एप्लीकेशन नंबर में मोबाइल नंबर डाल रहे होगे, दूसरा दूसरा डाल रहे होंगे, तो दूसरे पे रिचार्ज होना कंपलसरी है। एंड दूसरे पे ही आपका सिम, इस पे दूसरे सिम पे क्लिक करके वोल्टी आपको ऑन करना है, ठीक है। बट मेक श्योर कि आपके फ़ोन में रिचार्ज हो जिस भी मोबाइल नंबर का आप यूज कर रहे हैं। तो ये हो गया। और दूसरा क्या तरीका है, देखिए बहुत सिंपल है, आपको जस्ट थोड़ा सा स्क्रॉल करना है फ़ोन की सेटिंग में ही, और यहाँ पर ऐप बना होगा, इस ऐप पे आपको क्लिक कर देना है। अब इस ऐप पे क्लिक करने के बाद से आपको क्या करना है, देखिए आपने मान लीजिए इस पर क्लिक कर दिया, उसके बाद आप मैनेज ऐप पे आ जाएंगे। मैनेज ऐप पे आने के बाद याद रखना, ऐप पे क्लिक करने के बाद हम मैनेज ऐप पे आए हैं और यहाँ पे सर्च कर लेना मैसेज, तो तुरंत आ जाएगा आपके फ़ोन में, क्योंकि इसी पे OTP जाती है। इसमें आपको क्या करना है, देखिए आपको जैसे आप मैसेज पे आओगे ना तो ये ऐप परमिशन है, इस पे क्लिक करना है। कई बार ये हम परमिशन बंद रखते हैं। अब आप देखो यहाँ पर आपके फ़ोन में यहाँ पर देखो ऊपर अलाउ बना है, तो मान लीजिए अलाउ है, इसका मतलब इन आपने सारे सेटिंग्स को ऑन रखा है तो ये सही है। तो मैसेज पे क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे नीचे एसएमएस बना है, इस पे क्लिक करो। अब ये देखो मैंने अलाउ रखा है तो मेरे फ़ोन में मैसेज भी आएगा, OTP आएगा। तो ये चेक कर लो कि कहीं आपके फ़ोन में मैसेज वाला डिनाई तो नहीं है, इसको अलाउ रखना है। दूसरा क्या है, इसी में है, बैक आ जाना और सबसे नीचे नीचे जाओ और यहाँ पर देखो क्लियर डिफॉल्ट है, आपको इसको क्लियर कर देना है, ठीक है। बस इस पे जस्ट ऐसे ही क्लिक करना तो आपका ये जो भी मैसेज इसमें होगा वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसको भी क्लियर रखना है, ये मैसेज का ही है। या और एक चीज़ और है, यहाँ पर रिस्ट्रिक्ट डाटा यूजेस पे क्लिक कर देना, और देख लेना कि आपका इसमें से कोई बंद तो नहीं है, सिम वन सिम टू, ठीक है ना। अगर एक ही सिम है तो आपका बंद नहीं होना चाहिए, इस पर ऐसे ऑन होना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ तरीके हैं, बस आपको जस्ट एक मैसेज वाले पे क्लिक करके और इसी में सारी सेटिंग कर देनी है आपको, जैसे मैंने एक एक चीज़ बताया है ऐप परमिशन करके। और दूसरा क्या है तो वो है आपका जो मोबाइल नंबर, यहाँ पर इस पे क्लिक कर देना है। और सिस्टम आपका देख लेना कि फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, अगर नहीं है तो अपडेट कर लेना। और अगर आपके मैसेज में मैसेज आने में फिर भी कोई दिक्कत हो तो एक बार जो है इस फ़ोन को ज़रूर मतलब ऑन ऑफ कर लेना, उसके बाद से ये सारे प्रोसीजर करना, ठीक है, जो भी मैंने आपको बताया है। वैसे हो जाता है, जो मैसेज वाला मैंने आपको बताया ना, वहाँ से अगर आपका क्लिक है और ये वोल्टी यहाँ से ऑन है आपका, और प्लस मोबाइल का रिचार्ज होना चाहिए, तो ये तीन चीज़ें आप कर लो, आपका हंड्रेड परसेंट ओ टी पी आएगा। क्योंकि ऐसी बहुत सी प्रॉब्लम सभी के साथ आती है, मेरे साथ भी कई बार होता है, मैं इसी से करती हूँ, मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो चलिए, कोई भी दिक्कत हो कमेंट कर देना। और हाँ, इस एक इन्फॉर्मेशन के लिए प्लीज़ लाइक करो, दोस्तों को अपने शेयर करो, ताकि जिसको भी ओटीपी की प्रॉब्लम हो रही है वो ना आए, क्योंकि फॉर्म ना भर पाने के चक्कर में आपको दूसरे स्टेट में जाना पड़ सकता है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.